राधे राधे, जय श्री कृष्णा, नमस्कार, मैं आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया। कौए के बारे में आज हम जानकारी देंगे, उसके शुभ व अशुभ फलों का हमने दो तीन वीडियो डाले हुए हैं। सिर पर कौआ बैठना निश्चित रूप से अशुभ फल देता है। मृत्यु तुल्य कष्ट का आपको सामना करना पड़ सकता है। यदि आप चले जा रहे हैं और अचानक यदि कौआ आपके ऊपर बीट कर दे या आपके सिर के ऊपर बैठ जाए या खुर को मारते हुए उसके पंजे, जो पैर का जो नाखून है वो मारते हुए निकल जाए, तो निश्चित रूप से वह आपके लिए अशुभ संकेत देता है। किसी भी प्रकार से कौए का सिर पर बैठना शुभ फलदायी नहीं होता है। ऐसी स्थिति में आपको क्या करना चाहिए? यदि कौआ आपके सिर पर बैठ जाता है तो या तो आप अपने जो भी नाते रिश्तेदार हैं वहाँ पर आप अपनी मृत्यु की सूचना भिजवा दें और कुछ समय के पश्चात जब वो दुख मना लें तो दो तीन घंटे के पश्चात या एक दिन के पश्चात आप उन्हें अपने सकुशल क्षेम की आप उन्हें सूचना दे दें कि हमने इस प्रकार हमारे सिर पर चूँकि कौआ बैठ गया था, इस कारण से हमने इस प्रकार की सूचना आपको दी थी, लेकिन हम सकुशल हैं। तो एक तो ये उपाय हुआ, इस उपाय को आप करेंगे तो वो दोष खत्म हो जाता है। दूसरा उपाय हम आपको बताते हैं कि आप 21 दिन तक लगातार शिवलिंग पर कच्चे दूध से उन्हें उनका अभिषेक करें और 11 बिल्व पत्र आप घर से ले जाएं, जिनके तीन पत्ते होते हैं, उनमें एक में ओम, एक में नमः और एक में शिवाय। गोपी चंदन से आप घिस करके और अनार की लकड़ी से आप उसमें लिख करके उन्हें अर्पित करें और एक माला कम से कम ओम नमः शिवाय का जाप करें और यदि महामृत्युंजय मंत्र का आप यदि जाप कर सकते हैं तो और ज़्यादा अच्छा होगा। तो यदि ये आप करते हैं तो फिर किसी प्रकार की कोई भी अशुभ घटना आपके जीवन में नहीं घटेगी। तो यह उपाय आप ज़रूर कर लें। यदि आपके सिर के ऊपर कौआ बैठ जाता है या और भी हमने जो अशुभ संकेत उसके दिए हैं, वो यदि इस प्रकार के अशुभ संकेत आपको कौए के माध्यम से मिलते हैं तो आप इस उपाय को कर लिया करें, तो निश्चित रूप से फिर आपके जीवन में किसी प्रकार का कोई भी कष्ट नहीं आएगा। तो आशा है मित्रों, आप लोग हमारे इस चैनल से जुड़े हैं और आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आते होंगे। और यदि आप पसंद करते हैं तो उन्हें लाइक ज़रूर करें और अपने इष्ट मित्रों को शेयर करना ना भूलें। इसी प्रकार अपना स्नेह और प्यार हमें देते रहें। और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इन्हीं कामनाओं के साथ में कि आपका दिन मंगलमय हो, आप लोग खुश रहें, मस्त रहें। माँ गायत्री की कृपा आप लोगों के ऊपर सदैव इसी प्रकार बनी रहे। इन्हीं कामनाओं के साथ में आज हम अपनी बात को यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार, ओम शांति।